Hello दोस्तों, एक और नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों मेरे पास में काफ़ी टाइम से कमेंट आ रहे हैं कि सर आप बताएं कि decoration jhalar की जो डिब्बी है अगर वो मान लीजिए कि वो गुम गई है, टूट गई है या जल गई है तो हम अब क्या करें, decoration jhalar को कैसे जलाएं। तो दोस्तों इसके लिए आपको दो तरीके हैं झालर जलाने के। या तो आप झालर को जो है वो डायरेक्ट जला सकते हैं एसी वोल्ट से, या फिर आप उसकी जो डिब्बी है या फिर उसका जो ब्रिज है उसको आप बना सकते हैं। और बनाने में भी कोई ज़्यादा जो है वो प्रॉब्लम नहीं आएगी, बहुत ही आसानी से ब्रिज को बना लेते हैं। तो दोस्तों मैं आज दोनों तरीके आपको बताने वाला हूं कि आप जो डिब्बी है उसको कैसे बनाएंगे, या फिर अगर मान लीजिए आपको डायरेक्ट जलाना है तो डायरेक्ट आप कैसे जलाएंगे। दोस्तों इसमें ध्यान देने वाली बात यह है कि decoration jhalar जो हैं, जो कि मान लीजिए कि पाँच वायर वाली आती हैं, तीन की भी आती हैं और चार की भी आती हैं, तो इस टाइप की जो झालर होती हैं वो झालर एसी से आप जला सकते हैं। और तीन और दो वायर वाली जिसमें आउट में दो या तीन वायर होती हैं, तो इस टाइप की जो झालर होती हैं ज़्यादातर एक कलर वाली होती हैं। मान लीजिए कोई भी एक कलर हो सकता है, नीला, पीला, हरा, कोई सा भी। तो अगर वो एक कलर वाली झालर है और वो थोड़ी उसकी लेंथ कम है, तो अगर इस टाइप की झालर आपके पास है और उसमें छोटी डिब्बी लगी है तो आप उस झालर को जो है वो लाइट में डायरेक्ट ना लगाएं, क्योंकि हो सकता है कि वो डीसी झालर हो, बिना ब्रिज के उसको लगाएंगे तो फिर वो झालर जो है वो लगाते ही जल जाएगी और एक सेकंड भी नहीं चलेगी। तो इसलिए आपको ये ज़रूर पहचानना होगा कि आपकी झालर जो है वो डीसी है या एसी है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट बताने वाला हूं कि आप decoration jhalar को कैसे पहचानेंगे कि आपकी झालर कौन सी है, क्योंकि अगर डीसी है तो आपको एक ब्रिज बना के लगाना होगा, या फिर आप कोई भी पुरानी डिब्बे में से भी लगा सकते हैं निकाल कर। और अगर आपकी एसी वाली है तो, तो दोस्तों आप उसको डायरेक्ट लगा दें, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। और मैं आज दोनों ही तरीके आपको बताऊंगा। आपको ये भी बताऊंगा कि आप डायरेक्ट कैसे जला सकते हैं और आपको ये भी बताऊंगा कि आप इसमें ब्रिज से उसे कैसे जला सकते हैं।
तो दोस्तों अगर इस तरह की झालर आपके पास है तो आप इसको डायरेक्ट ना लगाएं, क्योंकि ये डायरेक्ट लगाने से जो है वो इसकी एलईडी जो है वो ख़राब हो जाएंगी। और इसकी आप डिब्बी बना लेंगे तो ये ख़राब नहीं होगी और डिब्बी बहुत ही आसानी से बन जाती है। मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा बनाकर और इसको जलाकर भी दिखाऊंगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं हम उस झालर की जिसमें के इस तरह की ये झालर है और ये एसी वायर से जो है वो चलती है। अब दोस्तों इसमें एसी वायर से तो चलती है, लेकिन इसमें फिर भी डिब्बी दी गई है। तो दोस्तों ये जो इसमें डिब्बी दी है ये इसका कंट्रोलर बॉक्स है और इसका काम जो है वो एसी को डीसी करना नहीं है, इसका काम है झालर के जो स्टेप होते हैं उसको चेंज करना। क्योंकि आपने देखा होगा कभी झालर अलग कलर की जलती है, कभी अलग कलर की जलती है, तो इस तरह का जो काम करती है वो ये डिब्बी करती है। अगर मान लीजिए कि आपकी ये डिब्बी ख़राब हो जाती है तो आप इसको संभाल सकते हैं। हमारे चैनल पर इसको रिपेयर करने के बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। और दोस्तों अगर आप इसको नहीं संभालना चाहते हैं या फिर कोई और प्रॉब्लम है तो आप इसको हटाकर इसको डायरेक्ट भी जला सकते हैं। तो इसको डायरेक्ट कैसे जलाते हैं वो मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों इसको डायरेक्ट कैसे जलाते हैं उसको समझने से पहले हमें ये जो इसकी झालर है, इसकी जो वायर है, हमें इसको समझना होगा। तो चलिए मैं एक कॉपी के माध्यम से आपको समझाने की कोशिश करता हूं और आपको बताता हूं कि आप जो ये वायर है ये हमारी किस तरह से लगी हुई है और हम इसको लाइट में कैसे लगाएंगे। तो दोस्तों इसके लिए मैं ये कॉपी ले लेता हूं और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है ये तीन लाइन मैंने बनाई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये पहली लाइन है, ये दूसरी है और ये तीसरी वाली लाइन है। तो दोस्तों अगर हम बात करें इस लाइन की तो आप देख सकते हैं कि ये लाइन बिल्कुल सीधी है और ये जो हमारी लाइन है इसमें यहाँ पर ये एक गोल निशान है और ये साइडों में इस तरीके से, तो यानी कि ये हमारी जो है एलईडी है, जैसा कि आप देख सकते हैं ये वाली। और अगर मैं इसको आपको निकाल कर दिखाऊं तो देखिए दो वायर अलग जा रही हैं और एक वायर जो है वो एलईडी में गई है। सेम इसी तरह से जैसे कि अपनी एक वायर इधर आ गई और इससे घूमकर एलईडी से जो दूसरी वायर है वो इधर को चली गई, ठीक है। वैसे ही ये इस एलईडी में गई और फिर घूमकर एलईडी से फिर इधर गई, यानी कि जो इसमें वायर है वो हर एलईडी में सीरीज में लगी है। और जैसे कि इस वायर में एलईडी लगी है वैसे ही एक वायर और है, ये वाली हो सकती है इसमें या फिर ये वाली, तो इसमें भी सेम ऐसे ही एलईडी लगी हैं। तो इसी तरह से मैंने आपको ये दो वायर बनाकर दिखाई हैं, ठीक है। एक वायर ये है और इसमें दूसरी वायर ये है और जो तीसरी वाली है ये वाली, ये इसमें सादा है, इसमें कोई एलईडी नहीं है। तो दोस्तों इस तरह से तो ये वायर होती है। अब बात करेंगे कि हम इस वायर को कैसे पहचानेंगे। तो दोस्तों ये वाली जो हमारी वायर है वो आपको देखना होगी कि ये वाली वायर जो है वो माइनस की है, ठीक है, जिसमें एलईडी लगी है ये वायर प्लस की नहीं है, माइनस की है, यानी कि न्यूट्रल भी कह सकते हैं आप। और ये जो वायर है ये भी हमारी न्यूट्रल की ही है, ये फेस की वायर, दोनों ये वायर जो है जिसमें एलईडी लगी है ये फेस की नहीं है, ये हमारी न्यूट्रल की है, ठीक है। और ये जो हमारी तीसरी वाली वायर है जो कि अपनी बिल्कुल सादी है, तो इस वा, ये वाली वायर जो हमारी है ये फेस की है, यानी कि ये हमारी प्लस की वायर है और ये दोनों न्यूट्रल की हैं। अब दोस्तों अगर हम बात करें कि ये इस साइड में किस तरह से जुड़ी हुई होती हैं लास्ट में, तो लास्ट में दोस्तों ये कुछ इस तरह से होती है कि जैसे ये वायर है इसको यहाँ पर जॉइंट कर दिया है, तो दोस्तों इस तरह से इसको लास्ट में जो है वो मिला दिया जाता है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ से जब अपना जो प्लस का करंट इसमें चलता है तो जो ये सारी एलईडी सीरीज में लगी हैं, माइनस का करंट इधर से आता है और प्लस का करंट इस साइड से आता है, और दोनों तरफ से जब इसमें करंट जाता है तो ये एलईडी जो है वो ग्लो हो जाती हैं।
तो दोस्तों ये सारी एलईडी सीरीज में है और इस तरह से इसमें जो है वो सप्लाई चलती है। अब दोस्तों एक चीज़ आपको यहाँ देखना होगी कि ये जो हमारी माइनस प्लस है न्यूट्रल फेस जिसे जो कि मैं आपको बता रहा हूँ, तो अगर ये डीसी झालर होती तो ये उल्टे वायर लगाने से नहीं जलती, लेकिन ये एसी है इसलिए आप इसको किसी भी साइड से लगा दें, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर आप इसको उल्टा भी लगा देंगे तब भी ये जल जाएगी। ये माइनस प्लस मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि हमें माइनस प्लस का ध्यान तब रखना होता है जब हमें इस झालर को डिब्बी से जलाना होता है। अगर हम इसे डिब्बी से जलाएंगे तो हमें इस चीज़ पर ध्यान देना होगा। मैं अभी आपको डिब्बी खोलकर दिखा देता हूँ, सर्किट है, मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये इसके पावर, पावर के दोनों जो वायर हैं वो हैं, और आप देख सकते हैं कि एक वायर इसकी डायरेक्ट लगी है, ठीक है। ये हमारी कौन सी वायर है, ये हमारी प्लस वाली वायर है जो कि हमारी डायरेक्ट लगी है यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर वायर लगी है। और जो ये हमारी दूसरी वायर है ये हमारी ग्राउंड यानी कि ग्राउंड वाली है, नेगेटिव वाली है। तो ये वायर आप देख सकते हैं डायोड पर आई है, ठीक है। डायोड से सप्लाई कहाँ आई है, कैपेसिटर पर। कैपेसिटर पर आप देख सकते हैं ये माइनस है, है माइनस, तो ये वाला माइनस है दोस्तों और ये वाला प्लस है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि प्लस वाली सप्लाई जो है वो डायरेक्ट है, जैसा मैंने आपको बताया सिंगल वायर में इसमें कोई एलईडी नहीं है। और जो माइनस वाली सप्लाई है इसकी वो सीधे ही इसकी चिप पर गई है, और चिप से होकर ही यहाँ ट्रांजिस्टरों से होकर ये जो दो ट्रांजिस्टर लगाए हैं इनसे होकर ही इसे आउट किया गया है और यहाँ पर दो चैनल बना दिए गए हैं। और इन दो चैनलों से जो है, इन दो चैनलों से जो है इसकी यहाँ पर ये दोनों वायर अटैच कर दी गई हैं। और इससे क्या होगा दोस्तों कि जब ये हम यहाँ पर इसका बटन दबाते हैं तो इसका जो मोड है वो चेंज करती है ये चिप। इसका चिप का काम यही है, इसको चेंज करना। अब दोस्तों अगर इसकी डिब्बी ख़राब है और अगर हम इस डिब्बी को हटा देंगे तो दोस्तों इसमें होगा ये कि ये जो है वो सिर्फ मोड चेंज नहीं करेगी, बाकी ये झालर जलती रहेगी। यानी कि झालर जो है वो इसका काम झालर को जलाना नहीं है, इसका काम झालर को जो है वो डेकोरेशन के तरीके से जलाना है, यानी कि अलग-अलग तरह से डिफरेंट डिफरेंट तरह से इसका काम जो है वो झालर को जलाना है। अगर हम इसको हटा देंगे तो झालर जो है हमारी डायरेक्ट हो जाएगी, लेकिन झालर ख़राब नहीं होगी लाइट से, क्योंकि एसी की तो झालर है ये। अब दोस्तों इसके लिए हमें क्या करना होगा, मैं इसको अलग कर लेता हूँ, ठीक है। अब दोस्तों हम इस वायर को अलग कर लेते हैं और इसको अलग करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर वायर को जो है वो पहचानना है। और आपको सबसे पहले तो इस वायर को पहचानना होगा जिसमें के कोई एलईडी नहीं लगी है, ठीक है। देखिए दोस्तों ये वो वायर है जिसमें कोई भी एलईडी नहीं लगी है, ठीक है। और ये वो वायर है जिसमें एक एलईडी लगी है और एक ये वायर है जिसमें कि एक एलईडी यहाँ पर इसमें लगी हुई है, ठीक है। तो ये दो वायर वो हैं जिसमें एक एक एलईडी, एक एक नहीं, इसमें तो पूरी लाइन में एलईडी लगी हैं। अब दोस्तों ये जो एलईडी वाली वायर है इसको हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से हम ज्वाइंट कर देंगे। अब दोस्तों ये हमारी झालर जो है वो इस तरह से कंप्लीट हो गई है।
ठीक है, एक हमारी वायर ये हो गई और एक ये हो गई। अगर आप इसको अब लाइट में लगाएंगे तो झालर भी जलेगी और फूकेगी भी नहीं। देखिए दोस्तों, जैसे हमने यहाँ पर ये दो वायर कर ली हैं, वैसे ही यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये दोनों वायर को मिलाकर एक कर दिया। ठीक है, ये हमारी माइनस वाली वायर हो गई है और ये हमारी प्लस वाली वायर है। ठीक है, और ये दोनों वायर जो हमारी ये इनकी हैं, इन वोल्ट के लिए हैं, यहाँ से लाइट दी जाती है, जो झालर है उसके अंदर यहाँ से लाइन दी जाती है। अब हम क्या करते हैं कि एक बार इसको हम चेक करके देखते हैं कि ये इस तरह से वर्क करेगी या नहीं। तो मैं इसको फिलहाल पावर में लगाकर देखता हूँ और ये हमने इसकी दूसरी वायर लगाई है। ठीक है, आप देख सकते हैं कि इसकी झालर जो है वो अच्छी तरह से जल रही है। अब मैं एक चीज़ आपको दिखाता हूँ। ठीक है, मैं यहाँ से इसको निकालता हूँ और मैं एक चीज़ आपको दिखाता हूँ इसको अलग करके वायर को, जो कि मैं आपको बता रहा था कि ये दो चैनल की वायर है ना दोस्तों। यहाँ पर जो मैं आपको ये जो मैंने आपको बताई है कि अगर हम प्लस की एक वायर लगाएंगे और अगर हम इसमें से कोई एक वायर लगाएंगे तो आधी वायर ही, आधी झालर जो है वो ही जलेगी। हम ये लगाएंगे तो इस साइड की एलईडी जलेंगी, ये लगाएंगे तो इस साइड की एलईडी जलेंगी। ठीक है, दोनों एक साथ लगाएंगे तो दोनों एलईडी की लाइन जो है वो बराबर जलेगी। मैं अभी आपको दिखाता हूँ। अब दोस्तों मैं आपको ये वाली वायर लगाकर दिखाता हूँ। तो देखिए ये वायर लगाने के बाद में जो है ये आधी झालर जल रही है। ठीक है, अब हम दोस्तों क्या करते हैं, ये वाली वायर भी लगाते हैं, इसकी दूसरी वाली वायर। ठीक है, अगर हम इसको भी लगा देंगे तो जो हमारी बची एलईडी है देखो वो भी जल रही है। ठीक है, तो इस तरह से ये एलईडी जलती हैं। तो जो हमारी दोस्तों न्यूट्रल वाली वायर है उसको तो हमें ज्वाइंट करना है और जो हमारी प्लस वाली है उसको हमें अलग रखकर जलाना है। तो इस तरह से अगर आप जलाएंगे तो आपकी झालर भी ख़राब नहीं होगी और आप देख सकते हैं कि काफ़ी अच्छा उजाला भी दे रही है, बस ये स्टेप चेंज नहीं कर रही है। और दोस्तों अगर बात करें इस वाली झालर की कि इसको आप डीसी झालर को कैसे ब्रिज रेक्टिफायर बनाकर जलाएंगे, तो दोस्तों इसका जो वीडियो है वो आपको कल मिल जाएगा, क्योंकि अब ये वीडियो तो काफ़ी बड़ा हो गया है और अब हम इस वीडियो में तो इसका जो रेक्टिफायर है उसको नहीं बनाएंगे, लेकिन आने वाले कल के वीडियो में हम आपको इसका ब्रिज रेक्टिफायर बनाकर इसको आपको जलाकर दिखाएंगे। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटे के निशान को भी ऑल पर दबा दें। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।